हेलो एवरीवन, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस video में अपन डिस्कशन करने वाले हैं कि FVG यानी कि Fair Value Gap क्या होता है और इस गैप की मदद से आप कैसे एंट्री एंड एग्जिट कर सकते हैं, उन सारी चीज़ों को लेके अपन कंप्लीटली डिस्कशन करने वाले हैं इस video में। तो Fair Value Gap जो होता है उसको तीन कैंडल के बीच में देखा जाता है, यानी कि first candle, second candle and third candle. जब इसको मार्किंग किया जाता है तो फर्स्ट और थर्ड कैंडल के बीच का जो गैप होता है उसको देखते हुए मार्क किया जाता है, ठीक है। तो मैं आपको इसमें बताने वाला हूं, आपको कुछ कैंडल्स पे नंबरिंग दिख रही होगी, इन नंबरिंग से आपको इजी वे में समझ में आएगा, इसलिए मैंने नंबर्स मार्क किए यहाँ पे, ठीक है। तो जो फर्स्ट कैंडल है अपने, यानी कि जिसपे एक लिखा हुआ है, ये अपनी फर्स्ट कैंडल है, ठीक है। थोड़ा सा अपन नीचे चलते हैं तो जिसपे दो लिखा हुआ है ये अपनी सेकंड कैंडल है, ठीक है। अब आप चीज यहाँ पर समझिए, जब मार्केट ने यहाँ पे फर्स्ट कैंडल बनी, ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट कैंडल क्रिएट हो गई ये मार्केट की, मैं इसको लाइन खींचा हूं यहाँ पे, तो यहाँ से क्या हुआ कि नीचे की तरफ सेकंड कैंडल बनी यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक सेकंड कैंडल अपनी बनी। तो अब आपको क्या करना है कि जब भी फर्स्ट कैंडल बन के क्लोज हो जाए, देन वहां से आपको राइट हैंड साइड में छोटी सी ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है, या आप कुछ भी मार्क कर सकते हो, ठीक है। अब आप इसमें देखिए, फर्स्ट कैंडल खत्म होने के बाद आपने लाइन ड्रॉ कर दी, मार्केट क्या किया, सेकंड कैंडल आई और सेकंड कैंडल कहाँ पे क्लोज हुई, थर्ड के जस्ट यहाँ पे टॉप पे, तो यहाँ पे भी अपने को लाइन मार्किंग कर देनी है। अब इसमें आप देखिए कि जब मार्केट जो है, ये फर्स्ट कैंडल का लो था, ये वाला मैंने ड्रॉ किया हुआ, एक गोला बना दिया, ये फर्स्ट कैंडल का लो था। अब थर्ड कैंडल का लो कहाँ है, तो थर्ड कैंडल का लो तो ये माना जाएगा, राइट, फोर्थ के पास में जहां मैं ड्रॉ कर रहा हूं, थर्ड कैंडल का लो ये माना जाएगा। लेकिन मार्केट ने क्या किया कि यहां पर एक विक बनाई, ये देखिए, पर मैं इन सबको अगेन, अ, रिमूव कर देता हूं, फिर आपको समझ में आएगा। ये देखिए, थर्ड कैंडल का हाई हो गया ये वाला पॉइंट और थर्ड कैंडल का लो हो गया ये वाला पॉइंट, राइट। तो जब भी आपको fair value gap find out करना है तो फर्स्ट कैंडल और थर्ड कैंडल का हाई के बीच में मार्क होगा अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में चल रहा है तो। अगेन रिपीट कर देता हूं, जब भी आपको Fair Value Gap मार्क करना है, कब, जब मार्केट डाउन ट्रेंड में चल रहा है, तो कैसे होगा, जो फर्स्ट कैंडल रहेगी उसका लो, ठीक है, एंड थर्ड कैंडल का हाई। तो अब यहां पे देखिए फर्स्ट कैंडल का लो क्या है और हाई क्या है वो अपन समझते हैं। तो फर्स्ट कैंडल का लो तो हो गया ये वाला पॉइंट, और थर्ड कैंडल का हाई हो गया ये वाला। तो ये क्या Fair Value Gap है? नहीं, ये Fair Value Gap नहीं है। क्यों? क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे क्या किया कि फर्स्ट कैंडल का जो लो है उसको भी ब्रेक करके ऊपर विक मारा, देन मार्केट नीचे आया। तो यहाँ पे ये फर्स्ट कैंडल का जो मैं बता रहा हूँ लो है वो कंप्लीटली होता है, बट थर्ड कैंडल ने वहां पे विक क्रिएट कर दी, तो इस वजह से आपका ये क्या नहीं होगा, यहाँ पे आपका ये Fair Value Gap कंसीडर नहीं किया जाएगा। अब सेकंड कैंडल पे, ये तो हो गई फर्स्ट कैंडल आपकी कंप्लीट, ठीक है, इस पे कोई Fair Value Gap नहीं है। थर्ड कैंडल पे अपन मूव ऑन करते हैं, सेकंड सॉरी, तो सेकंड कैंडल का लो मार्क करना है, ये अपन ने लो मार्क कर दिया, ठीक है। बीच वाली कैंडल से अपने को कोई मतलब नहीं, यानी कि थर्ड कैंडल से कोई मतलब नहीं। अब सेकंड कैंडल का आपने लो मार्क किया, यानी कि सेकंड को अब आप फर्स्ट मानिए समझने के लिए, ठीक है। तो सेकंड का लो मार्क कर दिया, थर्ड से कोई मतलब नहीं, फोर्थ कैंडल का हाई मार्क ये अपन ने कर दिया। अब देखिए थर्ड कैंडल का क्या हुआ, यहाँ पे लो, सॉरी सेकंड कैंडल का यहाँ पे लो और फोर्थ कैंडल का यहाँ पे हाई, यानी कि ये आपका एक Fair Value Gap बनता है, ठीक है। अब आपको मैं और समझा देता हूँ, थोड़ा इजी वे में आपको समझ में आ जाएगा। ये देखिए इसको कैसे मार्क करना है, यहाँ से आपको ऐसे करके ये कुछ इस तरीके से आपको मार्क करना है Fair Value Gap. अभी यहाँ तक समझिए सिर्फ, ठीक है। यानी कि Fair Value Gap अपने को कहाँ मिला, सिर्फ दो कैंडल के बीच में देखना है, फर्स्ट और थर्ड कैंडल के बीच में। अगर आप फर्स्ट के बीच में नहीं देख रहे तो सेकंड और फोर्थ के बीच में, अगर आप सेकंड को नहीं देख रहे तो थर्ड और फिफ्थ के बीच में देखना है फिर, ठीक है। एक और नीचे देखते हैं। अब यहाँ पे क्या देखिए, यहाँ पे आपने Fair Value Gap देखिए आपका यहाँ पे थर्ड कैंडल और थर्ड कैंडल के बाद फोर्थ कैंडल को छोड़ देना है और फिफ्थ कैंडल ने इसको स्विप कर दिया, यानी कि यहाँ पर भी अपना FVG नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब फिफ्थ कैंडल पे देखें, यहाँ पे फोर्थ पे, फोर्थ पे भी कुछ नहीं है, फिफ्थ पे, फिफ्थ पे तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे अपना लो बनाया लेकिन विक स्वीप नहीं की, मार्केट यहीं पे कैंडल क्लोज हो गई। देन अगली जो कैंडल यहाँ से बनी सिक्स वाली, वो थोड़ा सा ऊपर गई यहाँ तक और नीचे आ गई, तो यहाँ पे कोई Fair Value Gap आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से मार्केट अब जाना शुरू हो गया सेवंथ कैंडल से, तो सेवंथ कैंडल से मार्केट अब जा रहा है, तो क्या करना है कि सेवंथ कैंडल का आपको यहाँ पे क्या करना है, हाई मार्क करना है। जब मार्केट अपर जा रहा हो तो फर्स्ट कैंडल का हाई और थर्ड कैंडल का लो मार्क करना है। तो अगर अपना लो क्या होगा, ये वाला।
कौन सा, ये वाला होगा, ठीक है। आई होप समझ गए होंगे आप, ये वाला आपका लो है इधर, ठीक है। अब देखिए ये, सॉरी एक मिनट, ये समझने के लिए मैंने आपको बनाया, लेकिन आपका मार्केट अभी तक आगे नहीं गया, ये आगे का प्रोसेस है टेंथ पॉइंट, इसको मत समझिए। तो आपका जो Fair Value Gap यहाँ पे देखने को मिला किन कैंडल्स के बीच में, सेवन से लेकर एट के बीच में Fair Value Gap देखने को आपको मिला, ठीक है। इसी तरह आपको क्या करना है, सभी कैंडल्स के बीच में Fair Value Gap आपको मार्क करना है, ठीक है। अब आपको मैं इसको कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझाता हूँ कि जिससे कि आपको ये सारी चीजें क्लियरली समझ में आ सके, ठीक है। तो अभी अपन कोई भी एक चार्ट पे स्विच हो जाते हैं जहाँ से अपने को सारी चीज़ें इजी वे में समझ में आ जाए। मैं फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे स्विच हो रहा हूँ, ठीक है। तो यहीं से ले लेते हैं अपन, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ से आपका मार्केट जो है अप जा रहा है टोटली, ठीक है। यहाँ से मार्केट अप साइड डायरेक्शन लेता हुआ अप जा रहा है, ठीक है। यहाँ से पूरा मार्केट अप गया, ठीक है। इसी के बीच में अपन मार्क करेंगे। तो अब यहाँ पे अपन Fair Value Gap कहाँ मार्क करेंगे, देखिए सबसे पहली जो नीचे वाली कैंडल इस पे चलते हैं, इन कैंडल से शुरुआत अपन करते हैं। तो इन कैंडल्स के बीच में यहाँ गैप था, ये देखिए ये फिल हो चुका, तो इसको अपन छोड़ देंगे। जो फिल हो गया उसको कुछ नहीं करना, हटा दीजिए। इस कैंडल पे अपन स्विच होते हैं, इस ग्रीन वाली पे। ये मेरा कलर चेंज है, आप समझने की कोशिश करना है, ग्रीन है आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे देखिए इस कैंडल का हाई अपन ने मार्क कर दिया, ये वाला फर्स्ट कैंडल का हाई अपन ने मार्क कर दिया, बीच वाली ये जो है ये मार्क कर रहा हूं, ये आपकी सेकंड कैंडल है, ठीक है, जो मैंने एरो लगाया। इस सेकंड कैंडल को आपको कुछ नहीं करना, इसको छोड़ दीजिए, इससे कोई मतलब नहीं अपने को, ठीक है। तो सेकंड कैंडल को अपन ने क्या किया, छोड़ दिया। अब थर्ड कैंडल, थर्ड कैंडल का अपन ने लो मार्क किया। तो ये देखिए दोनों के बीच में जो गैप दिख रहा है ना, इसे ही Fair Value Gap अपन कहते हैं, ठीक है। अब ये Fair Value Gap बहुत काम में आएगा आपको, बहुत ज्यादा जगह सीखने में, आपका ट्रेडिंग स्टाइल थर्टी परसेंट तक इससे आप इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो अब थोड़ा फास्टली अपन चीज़ों को समझते हैं ताकि ज़्यादा चीज़ें आप कवर कर पाएँ और ज़्यादा ज़्यादा समझ पाएँ। तो अपन डायरेक्टली ड्रॉ करते हैं, ये आप देखते जाना, थोड़ा समझ में आ जाएगा। तो ये आपका हो गया क्या, FVG यानी कि Fair Value Gap. मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, ये आपका हो गया FVG, ठीक है। थोड़ा ऊपर चलते हैं, इस कैंडल के बीच में नहीं है। अब देखिए ये नेक्स्ट कैंडल आ गई, यहाँ पे मार्क करते हैं, यहाँ से अपन ने मार्क कर लिया, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर ये फर्स्ट कैंडल हो गई, ये थर्ड कैंडल के बीच में मार्क कर लिया। बिल्कुल आपको इसी तरीके से मार्किंग करनी है, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से आपको मार्किंग करनी है यहाँ पे। बट अब एक चीज देखिए कि एंट्री पॉइंट कहाँ ट्रिगर हुआ है आपका, ठीक है। ये आपने यहाँ तक मार्क कर लिया, कहाँ तक, थर्ड कैंडल के लो तक।
ठीक है, आपने मार्क कर लिया, मार्केट फोर्थ कैंडल पे भी अप गया, फिफ्थ पे भी अप गया, ठीक है, लेकिन सिक्स कैंडल जो बनी इसने क्या किया, इस Fair Value Gap के अंदर टैप कर दिया, यानी कि ये Fair Value Gap क्या होगा आपका मिटिगेट हो चुका। मिटिगेट का मतलब आप ऐसा समझिए एक तरीके से अब ये आपका काम नहीं करेगा दोबारा, ठीक है। हाँ, इन केस अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में कभी आता है यहाँ पे और देन इसको टैप करता है तो पॉसिबिलिटी कम होती है। अपना जो मेन पॉसिबिलिटी रहेगा वो इस गैप के ऊपर रहेगा, इस गैप के ऊपर, ठीक है। आपको मैं एक चीज और नोट डाउन करा देता हूँ, अगर मान लीजिए मार्केट अप ट्रेंड में जा रहा है तो जो लो वाला FVG रहेगा, ठीक है, वहां पे क्या होगा कि मार्केट की पॉसिबिलिटी ज्यादा है कि वहां पर मार्केट टैप करे देन अप जाए या डाउन जाए, मार्केट स्ट्रक्चर पे डिपेंड करता है वो, ठीक है। तो ये आपका थोड़ा कम काम करेगा, इसको मैं ऐसे लिख देता हूं समझने के लिए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे FVG गैप नहीं है, ऑलरेडी फिल हो चुका है। आगे चलिए, इन दो के बीच में नहीं। अब ये देखिए यहाँ पे एक और अपने को देखने को मिला छोटा सा, तो यहाँ पे अपन ने क्या मार्क किया और ये इसके बीच में। अब देखिए फिर मार्केट अप गया एंड देन मार्केट आया, मार्केट ने इस FVG से फिर एंट्री ली, यानी कि दो बार मैंने दिखा दिया कि मार्केट का यहाँ पे क्या हुआ। आप सिनेरियो समझिए कि मार्केट यहाँ से आपका ऐसे अप जा रहा है, देन मार्केट आपका ये FVG लेता है, मार्केट फिर अप जाता है, देन आपका यहाँ पे ये एक FVG ये भी है, अभी बताऊंगा मैं है, फिर इससे मार्केट फिर अप जा रहा है, देन आपका FVG लेके फिर अप जा रहा है। तो समझिए कि जो मैं चीज आपको बता रहा हूं मार्केट वहां पे अगेन एंड अगेन टैप कर रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं, हाँ यहाँ पे देखिए ये आपका फर्स्ट कैंडल, ये सेकंड कैंडल, ये थर्ड, इन दोनों के बीच में गैप, देन जो भी नेक्स्ट कैंडल बनी उसको गिरते डायरेक्ट स्वीप करके मार्केट अप गया, सॉरी, ठीक है। आगे चलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ कि मार्केट फिर अप गया, ठीक है, इन दो कैंडल्स के बीच में फिर गैप है, ये देखिए first candle, second candle and third candle, आप इसको भी मार्क कर दीजिए क्योंकि अपने को नहीं पता कि मार्केट कहाँ से रिवर्स हो सकता है। वो आप जब पूरे स्ट्रक्चर्स वगैरह सारी चीज़ आप मैपिंग करेंगे तभी आपको थोड़ा क्लियर हो पाएगा, ठीक है। ये भी आप यहाँ से देखिए, यहाँ से भी मार्केट अप गया लेकिन अभी तक पूरा अप नहीं गया है, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए आपका मार्केट यहाँ से क्या हुआ, डाउन हुआ, डाउन हुआ। ये देखिए मैंने आपको एक चीज़ कही थी यहाँ पे कि जब भी आप किसी भी चीज़ को ड्रॉ करोगे तो वो थोड़े टाइम के लिए आपका प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा, बट करेगा थोड़ा सा। यहाँ से लेकर ये जो कैंडल थी इसके बीच में जो गैप था यहाँ पे देखिए, अब आप मार्क तो कर लोगे, आप सोचोगे कि यहाँ पे अच्छा खासा कैंडल ने भी मूव दिया, मार्केट अब जा रहा है, लेकिन सडनली पूरा गिरा और आपका एसएल हिट हो गया, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देखिए कि ये जो आपकी फर्स्ट कैंडल है रेड वाली, ये आपकी सेकंड कैंडल एंड आपकी ये थर्ड कैंडल हो गई। तो इन्हीं के बीच में मैंने मार्क किया है, इन्हीं के बीच में मार्केट ने पहले मिटिगेट कर दिया, क्योंकि ये मिटिगेट हो चुका है ऑलरेडी, इसलिए अब ये जोन काम नहीं करेगा आपका प्रॉपरली। अगर करता जोन तो आपका ये ऊपर वाला जोन भी कर देता। ये देखो सेम चीज यहाँ पे देखने को आपको मिलेगी आगे भी। ये देखो सडनली मार्केट आया, रुका, थोड़ा सा यहाँ पर ग्रीन सिग्नल दिया, देन मूव ऑन, ठीक है। ऐसे आपको बहुत सारे ट्रिगर पॉइंट दिखेंगे। ये देखो आप यहाँ पे भी मार्क करके बैठे होंगे, चलो कोई ना, आप सोचे यहाँ से आ गया मार्केट फिर अब जाएगा, आपने ऐसे इतना लगा रखा है, फिर अब गया, देन प्रॉपर यहाँ से पूरा अप नहीं लिया इसने, यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं किया। ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर क्या होता है वो भी आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। बट फिर आपका मार्केट नीचे आ गया। आज ओनली सिर्फ FVG fair value gap, ये देखिए आपका यहाँ पे भी एक गैप रखा हुआ था, इसको भी मार्केट ने रेस्पेक्ट नहीं किया, डायरेक्टली इसको भी तोड़ दिया मार्केट ने, ठीक है। और देखिए और कौन से कौन से, ये इधर कुछ भी नहीं है, ये एक इधर FVG है बट ऑलरेडी ये मिटिगेट हो चुका है। देखिए ये अपना फर्स्ट कैंडल, देन ये अपना थर्ड कैंडल यहाँ पे हो चुका है, इसको मार्क कर देते हैं इस तरीके से। बट ऑलरेडी मार्केट इसको टैप करके अप जा चुका है, तो ये अपना काम ये भी नहीं करेगा, ठीक है। लास्ट ये बचा हुआ है और इसके नीचे तो और कुछ भी नहीं बचा हुआ, तो ऑलरेडी ये पहले से मैंने मार्क किया हुआ FVG। तो मार्केट का जो करंट सिनेरियो, अभी मार्केट यहीं पे है, ठीक है, सोलह दिसंबर, ठीक है। देन मार्केट जब भी ओपनिंग होगा तो दो सिनेरियो आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। मैं अभी बता देता हूँ क्या सिनेरियो हो सकते हैं। अगर आपका मार्केट अप डायरेक्शन में जाता है तो कहाँ तक जाएगा ये बता देता हूँ। यहाँ से मार्केट आपका मूव ऑन करेगा, किस तरीके से करेगा, फर्स्ट स्टेप ये और सेकंड ये होगा, थर्ड इसका ये होगा, देन फोर्थ इसका ये होगा, फिफ्थ इसका ये होगा, ठीक है। अगर आपका मार्केट बाई साइड में जाता है, ये आपको मंडे को पता चलेगा, जब आप मंडे को देखेंगे तो यहीं से पता चलेगा, अगर बाई साइड में जा रहा है तो यहाँ से जाएगा। एंड देन अगर बाई साइड में आपका मार्केट नहीं जाता है तो उस केस में क्या होगा, ये मार्केट यहाँ से मूव ऑन करेगा, आपको हल्का सा ये यहाँ पे अप दिखाएगा और देन ये पूरा का पूरा यहाँ तक डाउन आएगा मार्केट, ठीक है, इस लेवल तक डाउन आएगा, इस लेवल तक, क्योंकि ये पूरा एक FVG है। ये देखिए इतना बड़ा Fair Value Gap है, पूरा का पूरा मार्केट कवर करने आएगा। मैं बता देता हूँ कौन सा वाला है, समझ जाएंगे आप, ठीक है। इन सबको हटा देता हूँ मैं। ये देखिए ये आपका इस कैंडल से लेकर यहाँ तक ये पूरा का पूरा। अब आप बोलोगे इतना बड़ा FVG, हाँ बिल्कुल इतना बड़ा। इतने बड़े FVG में मार्केट कहीं से भी टैप करके जा सकता है, कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि मार्केट यहाँ पे आए, यहाँ पे आए, यहाँ पे आए। इसके बीच में हाँ, अगर आप इसको थोड़ा और कंसीडर करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप 4 मिनट टाइम फ्रेम में स्विच हो जाइए। अगर आपके पास प्रीमियम वाला होगा तो टाइम अलग-अलग आप जोन देख सकते हैं। उसके बाद आप थ्री टाइम, थ्री मिनट टाइम फ्रेम में आ जाइए। तो काफ़ी सारे अलग-अलग टाइम फ्रेम में देखने को आपको जब चीज़ें मिलेगी ना, तो आपका ये छोटा होने के बावजूद बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी आपको, ठीक है। तो इस तरीके से आपको FVG वगैरह मार्क करना है। आपको कुछ और बता देता हूँ, समझ में आ जाएगा जिससे आपको इजी वे में। ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कैसे आपका FVG वर्क करता है। देखिए ये मार्केट यहाँ से पूरा अप ट्रेंड में था, ठीक है। ये मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ। देखिए ये जो वाला पूरा मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, यहाँ से लेकर ये जितना भी मोमेंटम है ये पूरा अप ट्रेंड में आया था थोड़े टाइम के लिए, ठीक है। ये आपका एक अप ट्रेंड का सिनेरियो है। अब इसको डाउन ट्रेंड में अपन कन्वर्ट करते हैं, कैसे होगा ये, ठीक है। तो सबसे पहले वही अपने को काम करना है, क्या FVG वगैरह मार्क करना है, तो वो कैसे करेंगे अपन, समझिए। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, आपको कंप्लीटली देखना है। अगर आपको एक बार समझ में आ गया तो बहुत कुछ आप अचीव कर पाएंगे। ये देखिए आपका एक छोटा सा FVG, ठीक है, FVG से कहते हैं Fair Value Gap. अब एक चीज बता देता हूँ, जहां पर FVG हो गया ना, तो ये जितनी भी पूरी बड़ी सारी कैंडल है जितनी, इसको ओबी कहते हैं, यानी order block. तो आपका मार्केट इसके बीच में कभी भी टैप करेगा, आएगा, जाएगा। इसका एक एंट्री मॉड्यूल होता है। ये smc की फर्स्ट क्लास है आपकी, जिसमें आपको ये बताया जा रहा है ट्रिक, ठीक है। तो इस पे क्या होगा, जब भी मार्केट आएगा थोड़ा सा अप मोमेंटम देगा, आपको दिखाएगा, देन स्वैप अप हो जाएगा। ये देखिए सेम एज इट इज हुआ। यहाँ पे क्या किया, मार्केट ने आपको अप दिखाया, ठीक है, इतना अप दिया। आ, कितने पिप्स होगा, एक मिनट काउंट करते हैं, यहाँ देखते हैं। मान लो आपने यहाँ से एंट्री ट्रिगर की आपकी, तो आपको 13 पॉइंट, ठीक है, थोड़ा सा आपको टारगेट देके मार्केट वापस आपका ऐसे उड़ाएगा। देखिए कितने अच्छे तरीके से उड़ा है, एकदम आपको चांस भी नहीं दिया बिल्कुल मार्केट ने, ठीक है। तो आप FVG के साथ साथ क्या होगा, आपका मार्केट भी टैप होगा, सारी चीजें आपके यहाँ पे टैप होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद ये देखिए फिर दो कैंडल्स के बीच में FVG। अगर आपको मैं एक चीज और बता देता हूँ, अगर मान लीजिए आपका थर्ड कैंडल जैसे बहुत ऊपर है, यहाँ पे ही है, लेकिन मार्केट किसी कैंडल की वजह से नीचे आ रखा है, ये इतना सा गैप बचा हुआ। अब देखिए इतने से गैप में, थोड़ा इसको जूम आउट कर लेते हैं।
इतने से गैप को भी आपको मार्क करना है, पता नहीं आपका मार्केट कहाँ से स्वीप हो चले जाए, ठीक है। अब इस मार्केट को समझिए, आपका देखिए यहाँ पे हुआ क्या है, मार्केट ने इस कैंडल से लेकर इस कैंडल के बीच में जो गैप है उसके बीच में मार्केट ने टैप किया, ठीक है। मार्केट ने क्लोजिंग नहीं दी अभी तक, सिर्फ मार्केट ने लिक्विडिटी शिफ्ट की, देन इतना ऊपर गया, ठीक है। तो इसी तरह काफी सारे सिनेरियो आपको अलग-अलग टाइम पे, अलग-अलग टाइम फ्रेम पे सारी चीजों में आपको देखने को मिलेंगे। अब थोड़ा सा मैं डाउन ट्रेंड का बताता हूँ। इसमें यहाँ पे आपकी फर्स्ट कैंडल ये हो गई रेड, सेकंड ये हो गई, थर्ड ये हो गई, तो ये आपका FVG हो गया, यानी कि Fair Value Gap हो गया। तो जब भी मार्केट आएगा तो एफ, Fair Value Gap वगैरह में टैप करेगा, देन मार्केट डाउन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ बचा हुआ ही नहीं है और कुछ बचा हुआ ही नहीं है, यहाँ पे, यहाँ पे है ही नहीं, यहाँ पे छोटा सा है, ये थोड़ा सा बचा हुआ है, इसको मैंने मार्क कर दिया, ठीक है। उसके नीचे एक और बचा हुआ है, ये देखिए थोड़ा सा Fair Value Gap यहाँ पे भी है। ये देखिए मार्केट बिल्कुल आपके मार्केट में Fair Value Gap में टैप करेगा, देन मार्केट अप जाएगा। अब आप बोलोगे कि आपने बताया था सर जो मेन होगा, यानी कि अगर अप ट्रेंड में मार्केट है तो जो सबसे लो वाला होगा वो काम करेगा, डाउन ट्रेंड में तो जो सबसे ऊपर होगा वो काम करेगा, ये सही है। बट अब आपको क्या होगा कि आप जब भी इन चीज़ों को मार्क करोगे, ठीक है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का एक ये बाइंग मोमेंटम था, ठीक है, ऑर्डर फ्लो, ठीक है, कि मार्केट किस साइड में जा रहा है। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक का एक बाइंग मोमेंटम था। तो मार्केट की हर एक कैंडल कुछ ना कुछ कहती है, आपको सारा कुछ सिखाया जाएगा इसमें, जिसकी वजह से आप ये चीजें आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो इस मोमेंटम के अंदर से इसने ये कैच किया, ये देखिए बहुत अच्छा सिनेरियो है। नेक्स्ट आपको और बताता हूं मैं, देखिए यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा हुआ, ये आपकी हो गई फर्स्ट कैंडल, ये आपकी सेकंड और थर्ड। थर्ड कैंडल के ऊपर यहाँ तक मार्केट ऑलरेडी आ चुका था पहले, तो इसके बीच से लेकर आपको ऐसे सिनेरियो मार्क कर देना है। अब मान लो आपका मार्केट, आपको एंट्री कैसे लेनी है थोड़ा सा वो भी मैं सिखा देता हूँ, ठीक है। अब आपका मार्केट मान लीजिए ऐसे है, आपने यहाँ तक मार्क कर लिया इसको, ठीक है, या जैसे भी आपको लगा कि मार्केट नीचे जाने वाला FVG बच चुका है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि थोड़ा सा एक मिनट, हल्का सा यहाँ पे आपको क्या होगा, देखिए मार्केट यहाँ पे आपको मोमेंटम दिखाएगा, ठीक है, ये आपका मार्केट डाउन आ गया, ठीक है, यहाँ पे डाउन। अब देखिए मार्केट अप जा रहा है, अब आपने तो मार्क किया हुआ है, तो आपको यहाँ पे एंट्री कैसे लेनी है। अब देखिए ये आपके मार्केट ने टैप किया एंड डाउन। अब इस कैंडल को क्या कहते हैं, थोड़ा आपको प्राइस एक्शन भी सीखना होगा। जब भी आप इस टाइप की एंट्री लेंगे तो कहाँ पे लेंगे, कैसे लेंगे, मैं बता देता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे आपने एंट्री ट्रिगर की तो आपका जो एसएल रहेगा वो इस कैंडल के ऊपर रहेगा। कौन सी कैंडल के ऊपर? जो आपकी ओबी कैंडल है, यानी कि order block वाली। ज़्यादा एसएल नहीं रखना, इस कैंडल के ऊपर आपका क्या रहेगा, एसएल रहेगा, ठीक है। देन ये आपका लो रहने वाला है, यहाँ तक आप टारगेट हिट कर सकते हैं। अब आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ, इन चीज़ों का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि मार्केट यहाँ से भी अप जा सकता है। तो इस तरीके से आपको काफ़ी सारी एंट्रीज देखने को मिलेगी जिनको आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये video समझ में आया होगा। FVG का Smart Money Concept का अपना पहला video है। इसके बाद अपन आईसीटीसी वगैरह बहुत सारी चीज़ें वो देखेंगे। तो thank you so much everyone, आपने पूरा video कंप्लीट देखा तो आपको कुछ नॉलेज मिला होगा इसमें। थैंक यू, धन्यवाद।